Hello guys, good evening. आज हम लोग केले के प्लेटफॉर्म पे Ssc को टारगेट रखते हुए बहुत सारे क्वेश्चंस को, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनको देखेंगे, कैसे उन क्वेश्चंस को हम लोग जल्दी से बना पाएंगे और उसका CONCEPT क्या है। हालांकि आज हम लोग चैप्टर वाइज पे नहीं आए हैं, आ, ये एक छोटा सा डेमो क्लास का VIDEO होगा जहां आपको क्वेश्चंस देखना है कि कैसे वो देखा जाए, और जब रेगुलर क्लास सर का स्टार्ट हो तो आप फिर उस प्लेटफॉर्म पे ज्वाइन करना। तो आज के क्लास में हम लोग देखते हैं कि क्वेश्चंस कौन-कौन सा मैंने सेलेक्ट किया और जो आने वाला है। इस बार MTS का एग्जाम है, अभी CHSL का एग्जाम है, आज तो MTS का आ, आपको नोटिफिकेशन भी आ गया। CHSL का पहले से है जो फैब और मार्च में एग्ज़ाम होना है, CGL का भी होगा। तो उन सबों को टारगेट में रखते हुए हम लोग कुछ क्वेश्चंस लेके आए हैं और वो क्वेश्चंस है, सबसे पहले देखें कि ये क्वेश्चन मेंसुरेशन का है। CHSL का एग्जाम में मेंसुरेशन ज़्यादा क्वेश्चन रहेगा, MTS में भी डाल दिया गया, जो आज नोटिफिकेशन आया है उसमें देखेंगे एडवांस मैथ, तो एडवांस maths में आपको मेंसुरेशन का पार्ट देखना है। तो देखें ये क्यूब का क्वेश्चन है, अ क्यूबॉइडल ब्लॉक, ये 6 सेंटीमीटर, 9 सेंटीमीटर और 12 सेंटीमीटर ये काटना है। किसको किस साइज का काटना है? 6, 9, 12 सेंटीमीटर, ठीक है, into exact number of equal cubes. Number of cube जो होगा, कह रहा है कि यानी इस शेप का ही सारा का शेप यही होगा और least possible number of cubes will be, यानी ये बड़ा सा ब्लॉक दिया हुआ है, क्या है तो देखें इसमें ये 6 सेंटीमीटर, 9 सेंटीमीटर और तीसरा है 12 सेंटीमीटर, और इसमें से काटना है क्या, घनों की इन घनाकार ब्लॉक को बराबर घनों की सटीक संख्या में काटा जाता है, तो घनों की न्यूनतम, अच्छा बताओ न्यूनतम संख्या का अर्थ क्या हुआ, कम से कम, कम से कम मीन्स what, संभव हो तो एक ही क्यूब काट करके ले ले। अ क्यूब मीन्स क्या, ऑल साइड्स आर इक्वल, लेकिन यहाँ साइड है 6 है, 9 है, 12 है, तो मिनिमम नंबर के लिए बड़ा से बड़ा मेजरमेंट चाहिए, और वो बड़ा से बड़ा मेजरमेंट कैसे निकलेगा, तो that will be HCF, क्योंकि HCF वह नंबर होता है जिससे ये भी कट जाएगा, ये भी कट जाएगा और ये भी कट जाएगा, यानी एक जो क्यूब आएगा ना उसकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई वो निकल सकता है। तो हम लोग क्या करें, मेजरमेंट निकालने के लिए 6, 9, 12 इसका HCF क्या होगा।
जी, तो इसका एचसीएफ तो वो नंबर होता है जिससे सब कट जाए। देख के भी लग रहा है कि तीन होगा, सर तीन से छह भी कटेगा, नौ भी कटेगा, बारह भी कटेगा, तो चलिए थ्री। और वॉल्यूम क्या हो जाएगा उस क्यूब का, तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब तो क्या हो जाएगा, ये three into three into three, क्योंकि देखो वॉल्यूम का अर्थ होता है length into breadth into height. तो क्वेश्चन कह रहा है मिनिमम नंबर ऑफ क्यूब्स, है ना, तो minimum number of cubes, minimum number of cubes, तो ये कैसे निकालेंगे, तो ये होगा बड़ा वाला वॉल्यूम, यानी बड़ा वाला में था L into B into H और डिवाइडेड बाय ये जो हम लोग निकाले three into three into three, तो बड़ा वाले का क्या है सिक्स नाइन ट्वेल्व, और ये क्या होगा थ्री थ्री थ्री, तीन से बारह कट गया चार बार में, तीन से ये नौ कटा तीन बार में, और तीन से ये दो बार में, तो चार तिया बारह दुना चौबीस क्यूब ऐसा होगा जिसका लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई थ्री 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 होगा। और ये क्वेश्चन बहुत यानी सिंपल एक लाइन में आप समझो कि बड़ा वाला वॉल्यूम डिवाइडेड बाय छोटा वाला वॉल्यूम, नंबर ऑफ क्यूब्स। तो ऐसे ही ये तो क्वेश्चन था आपका मेंसुरेशन का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये पोर्शन है डाटा इंटरप्रिटेशन का। मैं एक चीज बतला दूं, Ssc के एग्जाम में तीन से चार क्वेश्चन डीआई का रहेगा, और डीआई का रहेगा, डीआई में ये पाई चार्ट है, बार डायग्राम पढ़ना है, पाई चार्ट पढ़ना है, टेबुलेशन पढ़ना है, लाइन ग्राफ पढ़ना है। कभी-कभी छोटा-छोटा केसलेट वो चार पांच लाइन का रहता है। तो ये जो क्वेश्चन है पाई का है, मैंने अभी कोई डाटा नहीं लिया कि इसका टोटल वैल्यू कितना है, ये कुछ भी हो सकता है। मैंने इसलिए नहीं लिखा कि आप कंफ्यूज नहीं हो। अगर इस पे परसेंटेज का क्वेश्चन आता है, जैसे देखो कि number of student enrolled in cooking class is what percent that in dancing class, तो कुकिंग क्लास वाला जो स्टूडेंट है वो डांसिंग का कितना परसेंट है, तो हमको इसका देखो ये पाई चार्ट जो है ना परसेंटेज में रहेगा तो हंड्रेड परसेंट होगा। इसके बारे में बहुत सारा डिटेल्स में बहुत अच्छे ढंग से डाटा इंटरप्रिटेशन का जब क्लास लूंगा आप वहाँ वीडियो को अच्छे से देख सकते हो या ऑनलाइन क्लास कर सकते हो। तो यहाँ देखिए ये परसेंटेज है, परसेंटेज मीन्स what, तो ये this will total, total will hundred percent, ये हंड्रेड परसेंट होगा।
तो देखें ये पंद्रह परसेंट है, ये इक्कीस परसेंट है, ये अट्ठारह परसेंट है, ऐसे करके अगर यहाँ टोटल वैल्यू गिवन होता ना तो आप लोगों को अलग अलग उसको निकालना पड़ता। तो हम लोग यहाँ देखें वैल्यू तो गिवन है नहीं, तो number of student enrolled in cooking class, ये जिसको निकालना होता है ना वो ऊपर रखते हैं, तो कुकिंग क्लास ऊपर लिख दीजिए। Is what percent, what percent जब भी होना तो ऊपर वो लिखते हैं जो गिवन है और नीचे सॉरी जो निकालना है और नीचे जो गिवन है यानी टोटल। तो देखें is what percent that in dancing class, और डांसिंग क्लास नीचे रख दो इंटू हंड्रेड परसेंट। तो किसका परसेंटेज निकालना है? कुकिंग का। कुकिंग कितना है? कुकिंग कुकिंग यहाँ देखिए 22 है। डांसिंग कितना है? ये 21 है। तो 22 बाई 21 इंटू हंड्रेड परसेंट, बस इतना ही कर। और जहां भी वाट परसेंट हो ना तो क्वेश्चन में डायरेक्ट पूछो कौन किसका, तो कौन, the number of student enroll in cooking, कौन कुकिंग, किसका, तो सर डांसिंग का। तो कौन वाले को आप ऊपर लिखना और किसका नीचे लिखना इंटू हंड्रेड परसेंट। वो एक्स से ना थोड़ा दुश्मनी है, बगल वाला पड़ोसी है एक्स, और पड़ोसी को अपने घर में जल्दी नहीं बुलाया जाता, छोटा छोटा जो होता है झंझट वो खुद से निपटना पड़ता है। एक्स को मत लेना कि माना कि ये बराबर एक्स, सर एक्स का इतना परसेंट, नहीं, डायरेक्ट बनाओ। अगला क्वेश्चन देखें तो what is the total number of students enrolled in teaching and drama classes. अब मैंने यहाँ पे टोटल वैल्यू नहीं दिया, मैंने क्या बोला कि मैंने नहीं दिया है, नहीं दिया मतलब कोई ना कोई नंबर होगा, कोई ना कोई नंबर होगा, तो चलो ठीक है। स्टिचिंग और ड्रामा, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट, कुछ लोग क्या करते हैं ना पाई चार्ट को ब्रेक करके सब निकालते हैं, मत निकालो, एकदम देखने के साथ बताओ कि स्टिचिंग कहाँ है, तो सर स्टिचिंग यहाँ इलेवन, ड्रामा कितना है थर्टीन, तो इलेवन अब प्लस थर्टीन पहले ही कर लेना, ये परसेंट हो गया, मतलब ट्वेंटी फोर परसेंट हो गया। किसका, तो जो भी वैल्यू दिया रहेगा उसका, तो वैल्यू मान लो मैंने नहीं दिया तो नंबर लिख दिया और इस नंबर का चौबीस परसेंट जो आएगा सिंप्लीफाई कर देना। कोई भी नंबर हो, डेसिमल में हो तो डेसिमल में लो, फ्रैक्शन में फ्रैक्शन में लो, नंबर लिख देना है। तो दो क्वेश्चन हम लोग देखे थे पाई का, और आगे देखते हैं हम लोग कि अगला question, total number of जीरो निकालना है। एक दो तीन चार से लेकर एक हजार की संख्या को अगर हम मल्टीप्लाई करें तो number of zero at the end on the right of the product, यानी राइट साइड से, ये राइट साइड से है। अगर हम लोग क्वेश्चन ये कह रहा है कि sir one into two into three से लेकर अगर एक हजार तक की संख्या को मल्टीप्लाई किया जाए तो how many zero will be from last, अंत से कितने जीरो मिलेंगे। तो देखो अगर हम लोग, ये तो पॉसिबल नहीं लग रहा है कि मल्टीप्लाई करना, तो जरूर यहाँ कोई ट्रिक होगा, तो वो ट्रिक हम लोग आगे देखेंगे, लेकिन तत्काल हम लोग ये देखें कि ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करें। तो देखो भाई, फॉर जीरो, जीरो के लिए pair of, for zero pair of two and five are required. छोटे रूप में, ये नहीं टू एंड फाइव, ऐसा नहीं बोलना कि सर चार और दस भी तो हो सकता है। मैं सबसे सिंपलेस्ट स्मॉलेस्ट में बता रहा हूं कि two and five are required, ये दोनों चाहिए। अब देखें तो एक से लेकर के एक हजार तक में दो की संख्या ज्यादा होगी। देखो जैसे एक दो, तो दो के बाद चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह, टू बहुत सारा है और पांच कम है, क्योंकि एक से दस में दो ही बार पांच है, पांच में या दस में, और हमको दोनों का पेयर बनाना है। आप ऐसे सोचो कि हम लोगों को बारात में जाना है, शादी में जाना है, भोज खाना है, कितना पार्टी आप अटेंड करोगे? तो सर जितना, देखो ये दो और पांच, मान लो ये गर्ल्स है और ये बॉयज है, कितना बार दो आएगा? तो देख के नहीं लग रहा है कि लड़कियां बहुत ज्यादा है, लड़की बहुत ज्यादा नहीं दिख रही है, दो में है, चार में है, छह में है, आठ में है, दस में, सर एक हजार तक में तो बहुत सारी लड़की है, तो सब लड़की का शादी हो ही जाएगा, कुछ कुछ छोड़ो। हाँ पांच देखो ना लड़का कितना है, तो सर दस तक में तो दो ही था, बीस तक में पांच दस पंद्रह बीस, लेकिन क्या ऐसे काउंट करेंगे तो संभव है पता लगाना? नहीं। तो इसका ट्रिक हम लोग देखते हैं कि एक हजार तक में कुल कितने पांच हैं, दोनों में जिसकी संख्या कम होगी पेयर उतना ही बनेगा। अगर लड़का दस और लड़की दो तो कितना पेयर बनेगा? दो ही ना, लड़का लड़की का पेयर, तो दो शादी होगा। ऐसे ही वैसे ही मान लो जब लगे कि कठिन है तो एक को गर्ल्स मान लो कि ये गर्ल्स है और ये क्या है, बॉयज है, तो दोनों का पेयर, तो दोनों में किसकी संख्या कम है? तो सर दो की संख्या कम है। नहीं समझे तो ऐसे सोचो, तुम लोग क्लास में जो बैठे हो ना, पूरे क्लास में बॉयज भरा हुआ है और एक लड़की बगल में बैठी है, हम कहेंगे लड़का और लड़की का पेयर बनाना है, तो कहोगे रुके सर लड़का को काउंट करते एक दो तीन चार ऐसे करेंगे कि देखेंगे सर लड़की तो एक ही है, एक पेयर। तो एक हजार तक में पांच कम है तो पांच कितना है, तो ऐसे निकाला जाता है। वो तरीका मैं बताता हूं कैसे। पांच से भाग दे दीजिए दो सौ, फिर पांच से भाग दे दीजिए, जब तक भाग लगेगा ना भाग देते रहो। यहाँ मन हो तो रिमाइंडर को लिखो और नहीं मन हो तो मत लिखो, इससे मतलब नहीं है, बाल बच्चे से मतलब नहीं है, पेयर वाइफ हस्बैंड का। तो ये चालीस, फिर पांच से, फिर आठ, फिर पांच से भाग लगेगा सर एक बार में तीन। तो इधर वाला मैंने बोला ना कि रिमाइंडर से मतलब नहीं है, तो इन सबको जोड़ लो, two hundred plus forty plus eight plus one यानी टू फोर्टी नाइन बार पांच आएगा, दो सौ उनचास पांच आएगा। कई बुक्स में गलत बना हुआ है, वो देख करके मत क्रॉस करने लगना कि सर तो ये बता इस बुक में टू फोर्टी एट है, सब गलत है, ऐसे ही ध्यान देना। तो टू फोर्टी नाइन यहां है, क्लियर। तो एक क्वेश्चन हम लोग देखिए, टाइम छोटा वीडियो बनाना था और चलो एक क्वेश्चन और देख ही लेते हैं, उसके बाद चलिए देखिए। कह रहा two different number when divided by same divisor, दो अलग अलग नंबर को एक ही भाजक से, सेम डिवाइजर से भाग दे तो रिमाइंडर्स जो है ना वो ट्वेल्व और ट्वेंटी बनाता है। मतलब दो नंबर है, एक नंबर एन वन और एक नंबर एन टू, इसको भाग दिया डिवाइजर से तो रिमाइंडर आया आर वन, और इसको भाग दिया तो रिमाइंडर आया are to. Question ये कर रहा है। और when they, when their sum was divided by the same divisor, यानी उनके योग को अगर उसी भाजक से भाग देते हैं तो रिमाइंडर चार, योग यानी N one plus N two, ये दोनों नंबर है, इसको अगर उसी डिवाइजर से भाग दे तो कह रहा है कि रिमाइंडर चार आ रहा है। ध्यान क्या देना है कि न तो नंबर मालूम है, न डिवाइजर मालूम है, न क्वोशेंट मालूम है। तो और अगर बनाएं सबको लेट, इसको एक्स उसको वाई, लेंदी होगा। हम लोग क्या करेंगे, तो एक ट्रिक मैं आपको बतला दे रहा हूं। क्या करेंगे ऐसे केस में, यह जो डिवाइजर है ना, that will be equal to पहला शेषफल प्लस दूसरा शेषफल माइनस तीसरा शेषफल। देखने के साथ इतना बड़ा क्वेश्चन जो Ssc के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, railway के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और हम देखकर आंसर बोल सकते हैं कि सर आर वन तो था बारह, are to था इक्कीस और आर थ्री कितना है चार, दोनों को जोड़ दो, तैंतीस माइनस चार कितना होगा ट्वेंटी नाइन।
तो ऐसे ही और भी वीडियोस हम लोग अगले क्लास में देखेंगे और अगर कोई आपको प्रॉब्लम हो तो वो बताएंगे। और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश ये करना है कि हम लोग इसको शेयर करें, वीडियोस को सब्सक्राइब करें और क्लास जल्दी से मालूम करें कि कब से शुरू हो रहा है, उसको ज्वाइन करें। Thank you.